जो प्लान था वो श्रेया का ही था तो उसी ने बनाया। और बाकी दोस्तों ये देखिए, ये सारे मेरे भतीजे हैं तो इन्होंने मिले बनाया था बेबी बुआ। अगर बच्चों आप लोग ब्लॉग देख रहे हो तो बेबी बुआ का कमेंट ज़रूर आना चाहिए। और ये छोटे भैया और भाभी। बाकी ये देखिए फैमिली फ़ोटोज़ चल रही हैं। और बीच बीच में थोड़ा सा मैं भी कुछ दिखा रही हूँ अपने पोजेज़। और ये देख सकते हैं, ये मेरा छोटा भाई है और ये उनके बड़े साले हैं, यानी कि मेरे भाभी के बड़े वाले भाई हैं जिया जी। और ये दीदी और जिया जी हैं। और ये मेरा फ्रेंड और भाई। और ये देखिए, ये पोज दे रहे हैं सबके सब और इनके साथ बीच में आ गई है रिंकी मैडम, मेरी फ्रेंड। तो ये देखिए, बड़े भैया और भाभी। और ये चल रहा है पोज भाई भाभी का। और सब अपनी ज़िम्मेदारी अच्छे से निभा रहे हैं। चलो फ़ोटोज़ तो क्लोज़ हो गई है मेहंदी की, अब आती है डांस की बारी। तो ये देखिए, दुल्हन खूब डांस कर रही है और बच्चे फुल मस्ती में हैं अभी और डीजे चल रहा है पीछे और ये रही दुल्हन। तो दुल्हन भी नाचने के लिए बिल्कुल रेडी हो गई है। और ये देखिए, ये सब के सब हम लोगों ने बहुत ज़्यादा डांस किया। और ये भाई आ, मेरे फ्रेंड लोग मामा के लड़के दीदी का लड़का सारे लोगों ने बहुत मस्ती करी और इनके आने से ही बहुत रौनक हुई वरना लॉकडाउन की शादी में तो डीजे भी नहीं बजाने दे रहे थे देर तक। और ये मैं कितनी खुश हो रही हूँ। <laughs> तो चलो ठुमके लग रहे हैं सबके। ये देख सकते हैं आप। और ये जेंट्स पार्टी भैया लोग जियाजी लोग सब लोग बिल्कुल नाचने के लिए रेडी हैं। ये देखिए मम्मी। तो ये देखिए, इनको तो आप लोग जानते ही होंगे, ये हमारे गढ़वाली जो सॉन्ग आते हैं उनमें हीरो हैं ये हमारे यहाँ के भैया। तो ये देखिए दोस्तों, क्या मस्ती चल रही है मेरी मौसी को देखो। मेरी मौसी है ये पीछे, इन्होंने बहुत डांस किया था मेरी शादी में, बहुत खुश हुई थी। भैया, मेरा भतीजा सब बहुत डांस कर रहे हैं। तो चलो मेहंदी नाइट की फ़ोटो तो ख़त्म हो गई है, आप दिखाते हैं बारात, जब बारात आई। तो ये हो गई हैं सबसे पहले हीरोइनें तैयार और इनको ही सबसे पहले फ़ोटो में, एल्बम में ले रखा है। और ये हमारे यहाँ के ढोल वाले भैया हैं दोनों, ढोल और नगाड़ा। और ये हैं स्वागत करने वाले, ये है छोटा भाई और मेरा भतीजा और मेरी दीदी का लड़का यशु। <coughs> तो यहाँ पे जो भाइयों के के द्वारा रस्म करी जाती है तो पता नहीं क्या भैया कुछ चीड़ के पेड़ पे ये धागा लगा रहे हैं। तो मुझे नहीं पता क्यों लगा रहे हैं, बट भाइयों के द्वारा ही रस्म होती है ये। और जब तक बारात आई नहीं तो ये भुक्कड़ लोग बैठ गए हैं खाना खाने। तो दोस्तों हमारे यहाँ गाँव में इस तरीके से खाना खाया जाता है, जो पहाड़ी लोग हैं सबको पता है, ऐसे ही खाते हैं पहाड़ों में। तो सिंपल सी शादी हुई थी मेरी लॉकडाउन में। ये देखिए कैसे हीरोइनें तैयार होके भात खाने बैठ गए हैं। ये देखिए सबके सब फुल तैयारी में हैं कि कब भात आए और फिर हम बारात देखने जाएं। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे चल रही है पकोड़े वकोड़े बनाने की तैयारी। तो एक और बात है, मैं भूल गई थी, हमारे यहाँ एक जो रस्म होती है वो है बारात से पहले आते हैं सापटा लेके, तो हमारे यहाँ सापटा बोलते हैं। तो उसमें आते हैं कुछ गिने चुने लोग आते हैं। तो ये आ गए मेरे ससुराल से आ रखे हैं ये आ, हम मेरे ससुर जी लोग हैं, ये बड़े ससुर जी हैं और ये छोटे ससुर जी है, ये भी ससुर जी हैं हमारे। तो इनकी चल रही है खातिरदारी। तो ये सारा प्रबंध इनके लिए किया गया है। और चलो जी दुल्हन भी रेडी हो गई। तो ये रही दुल्हन और ये रही दुल्हन की मम्मी और बहन। कितनी प्यारी फोटो है। और ये मेरी मम्मी के जियाजी लोग हैं। और ये हीरोइनें बिल्कुल रेडी हो गई हैं दुल्हन के साथ पोज देने के लिए। और ये मेरा और ईशू का एक पोज। तो ये देखिए ये सारे पोज ले रखे हैं भैया ने। हम्म। और ये मेरी भाभियों ने खींची मेरे साथ फोटो। और ये भतीजियाँ। तो दोस्तों मेरी बहुत सुंदर सुंदर भतीजियाँ स्मार्ट स्मार्ट। कौन सी अच्छी लग रही ज़रूर कमेंट करना, ठीक है, इस वाली फ़ोटो में कौन सी अच्छी लग रही है। और ये रही दुल्हन मैडम और ये दुल्हन की फ्रेंड और ये रही मेरी मामी, बड़ी वाली मामी। चलो जी अब आपका आपके दर्शन कराते हैं bisht जी के दर्शन। तो ये देखिए बड़ी खुशी खुशी आए मेरे पतिदेव मुझे लेने। ऑब्वियसली आए भी क्यों ना, इतनी अच्छी बीवी कहाँ मिलती उनको। <laughs> ये देखिए मेरे स्मार्ट से हस्बैंड। और ये देखिए इनको लेने गए मेरे भाई, दोनों भाई, छोटा वाला भाई ताई का लड़का और मेरा भाई। तो इस तरीके से हमारे यहाँ उठा के दूल्हे राजा को लाया जाता है। और ये मम्मी गई गेट पे वेलकम करने के लिए। और पीछे देखिए बाराती। तो बिष्ट जी की निगाहें पता नहीं किसको ढूंढ रही हैं, मुझे ही ढूंढ रहे होंगे। <laughs> तो बिष्ट जी पोज देते हुए और भैया हैं, दोनों जेठ जी हैं, ये बाराती हैं सारे, ये दोनों जिठानियाँ हैं और ये मेरे हस्बैंड की सिस्टर हैं दोनों। और ये मेरा भाई है, भाई के द्वारा जो रस्में करी जाती हैं। और ये चीकू के दादाजी और मेरे भाई और ये रहे ईशु लोग और ये जयमाला वाली लड़कियाँ और दुल्हन। तो ये देखिए शर्माती हुई लड़की आ चुकी है दुल्हन। <laughs> मुझे खुद हँसी आ रही है दोस्तों अभी भी। और ये देखिए मैं तो जयमाला में भी बहुत हंस रही थी, पता नहीं क्यों मुझे हँसी आ रही थी। तो ये देखिए ये वाला पोज़। मैं वैसे इतने गौर से अपनी एल्बम आज ही देख रही हूँ शायद। तो चलिए जी, ये तो फोटोग्राफर भैया का काम था। तो अब हम लोग हो गए हैं जयमाला के लिए रेडी। और ये जयमाला हमारी हो गई है। ये तो वैसे भी आप सबको फ़ोटो में देख के पता ही चल रहा होगा दोनों की स्माइल, हैप्पी कपल। ये देखिए, और मेरे हस्बैंड तो कुछ ज़्यादा ही खुश हो रहे हैं। <laughs> ये देखिए, तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे अपनी एल्बम दिखाते हैं आप लोगों के बीच, बहुत ही अच्छा लग रहा है। और मैं भी इतनी गौर से ना आज देख रही हूँ। तो ये मेरी मम्मी और ये बड़ी वाली सिस्टर मेरी और जिया जी और ये मेरी भाभी की फैमिली। तो भैया तो आए नहीं थे, तो भाभी के बच्चे और भाभी हैं। और ये छोटे वाले भाई की फैमिली है, बच्चे समीक्षा और सुजू। और ये बड़े वाले भैया ताऊ जी का लड़का, ये उनकी फैमिली है। यसु बैठ गया है बीच में। और ये दूसरे भाभी के बच्चे और दूसरी भाभी है ताऊ की बहू।
और ये देखिए यहाँ पे सारे जेंट्स फ़ोटो खिंचा रहे हैं। ये भी दूसरी ताऊ के लड़के हैं भैया हैं मतलब भाभी भैया बच्चे उनके। और ये भी भाभी जी हैं मेरी। और ये मेरी मामी और मेरी ताई। और ये मेरे भतीजे और ये है बड़ी भाभी, इनकी मम्मी, यंग मम्मी। और ये रही मेरी दोनों दीदियाँ। तो ये मेरी ताऊ की लड़की और ये मेरी अपनी दीदी। बाकी ये रहा है हमारा ग्रुप पोज। सबके सब हमने काफ़ी सारी फ़ोटोज़ खिंचाई थी। और ये बाराती और ये दीदी और के साथ, फैमिली के साथ फ़ोटो। तो शायद ये एक कन्यादान होगा अब। आ, मुझे ध्यान नहीं है इतना। तो ये भाई को बिठा रखा है और ये है वेदी। तो हमारे यहाँ ऐसी वेदी बनाई जाती है जिसमें फेरे होंगे अब। तो अब ज्वेलरी पहनने की बारी आती है तो दीदी ने पहनाई मुझे ज्वेलरी। और ये मैं आ गई हूँ अपने पूरे प्योर पहाड़ी लुक में। तो ये हो रहा है कन्यादान। ये देखिए, ये कन्यादान हो रहा है और उसी की कुछ रस्में हैं ये। तो अब होंगे फेरे और मैं बाहर वेदी में आ गई हूँ। तो ये देख सकते हैं, वेदी में बैठ रखी हूँ मैं। और ये मेरे हस्बैंड जी का नाम और मेरी भतीजी और नहीं लगाई थी मेहंदी, बहुत अच्छी मेहंदी लगाई थी। और ये नाम ना बहुत ही सुंदर खिला हुआ था, बहुत सुंदर लग रहा था। तो bisht जी हाथ जोड़े हुए अब। और अब होंगे फेरे। तो ये थोड़ा सा पूजा वगैरह चल रही है। और ये हमारे यहाँ लवे लवे पता नहीं कुछ बोलते हैं दोस्तों, मुझे नहीं पता। भाई के द्वारा ये रस्म निभाई जाती है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं। ये सारी उसी की विधियाँ हैं जहाँ पे भाई दिख रहा है। तो ये सबसे बेस्ट मोमेंट। <laughs> तो bisht जी मेरे पैर छू रहे हैं। <laughs> और मुझे ना खुद ही हँसी आ रही है, अगर यहाँ पे होते हो तो पता नहीं कुछ ज़रूर बोलते। ये देखिए और ये फेरे हो रहे हैं।
ये देख सकते हैं। तो ये मैं फुल ज्वेलरी में पहाड़ी दुल्हन और ये भाई बिष्ट जी को चैन पहना रहे हैं। और ये मेरी मम्मी ने मेरे लिए एक गोल्ड की माला मंगलसूत्र टाइप का बनाया था, ये बारीक सा। तो ये मम्मी ने दिया था मुझे। और ये बिष्ट जी ने पहनाया मुझे मंगलसूत्र, जो मेरा रेड वाला मंगलसूत्र है। और ये हुई हमारी सगाई। तो ये बिष्ट जी ने मुझे सगाई की रिंग पहनाई थी, ये देख सकते हैं। और ये देखिए, ये है लाइफ का सबसे अच्छा पल। ये देख सकते हैं, बहुत ही खुशी महसूस होती है ना दोस्तों। जो मैरिड लड़कियाँ हैं उनको ही पता है कि क्या खुशी होती है जब मांग में सिंदूर भरते हैं हस्बैंड लोग। ये देखिए। तो अब दूल्हे राजा दुल्हन को खिला रहे हैं लड्डू। दुल्हन खा नहीं रही है पर दूल्हे राजा अच्छे से खा रहे हैं। तो ये देखिए, ये मुझे ये बॉक्स मिल गया श्रृंगार दान। और ये चल रहे हैं फेरे और ये दुल्हन पोज देते हुए। तो यहाँ पे हो रहा है ये गाय दान जो बहुत ज़रूरी है, ये भी एक रस्म है हमारे यहाँ। तो ये सारा जो हमारा पूरा परिवार है ये गाय दान में आ रखा। और अब हो गई दान होगा अब। और ये रही दुल्हन मैडम। दोस्तों ये दान हो रहा है और जो जो लड़की के लिए या लड़के के लिए लाए रहते हैं ये दान होता है लास्ट में। और ये लास्ट है लड़की का घर में, इसके बाद भी विदाई हो जाती है। तो ये देखिए, और हमारा गांव बहुत ज़्यादा बड़ा है तो काफ़ी सारे लोगों ने आना था, बट लॉकडाउन था, मैंने पहले भी बताया, तो बहुत ही कम लोगों ने मुझे दान दिया था, मेरे पे हुआ भी नहीं था ज़्यादा कुछ। तो अब इसके बाद जस्ट विदाई होगी अब। तो ये देखिए, ये जिसने भी मिले पायल वगैरह ये जो भी ला रखा है, सब लोगों ने दान दे दिया है। और ये रही डोली तैयार हमारी, तो ये भी हमारे पहाड़ी डोली है ये। और ये देखिए अब आ गया है रोने वाला टाइम। तो चाचा ने मुझे उठाया। ये देखिए, ये कितनी बेकार सी फीलिंग होती है पेरेंट्स के लिए भी और एक लड़की के लिए भी, बहुत टफ होता है, बट क्या करें, ये तो रिवाज है और जाना ही पड़ता है ससुराल। तो ये देखिए, और कुछ इस तरीके से रोई मैं, भयंकर रोई। अभी मेरी रूह भी रो रही है <laughs> और मैं तो अपनी एल्बम दिखाने में लगी हूँ। तो ये देखिए, ये देखो, ये मेरा दुष्ट फ्रेंड मुझे डोली में बिठा रहा है और ये bisht जी को भी पालकी में बिठा दिया है। तो ये हमारे गांव का रास्ता है। और ये ना लास्ट में फ़ोटो भैया ने पता नहीं क्यों ऐड कर दी। ये मेरे फ्रेंड और ये भाई है जो। तो ये है लास्ट पेज एल्बम का। तो दोस्तों ज़रूर बताना कैसे लगी आपको मेरी शादी की एल्बम और आ, कैसे कैसे मेरा ड्रेसअप था, कैसा लगा मेरा लहंगा और मैं कैसी लग रही थी, ज़रूर कमेंट करना। तो दोस्तों यही था मेरा मायके वाला एल्बम। मैंने आपको पहले ही बताया था जो मायके की तरफ से बन के आया था। बाकी इसके बाद वाला एल्बम तो मैं क्या ही बोलूं। और मैंने आपको पहले ही कहा था ब्लॉग में, जब मैंने ब्लॉग की स्टार्टिंग करी थी कि लास्ट एंड ज़रूर देखना, आपको कुछ बताऊंगी। तो ऐसा तो कुछ नहीं है बताने के लिए, बट फिर भी बता रही हूँ। तो जो मेरा ससुराल साइड वाला एल्बम था वो ना अभी तक आया नहीं। हमारी शादी को तीन साल हो गए तो एल्बम अभी तक नहीं आई। और मेरे पास सिर्फ शादी का प्रूफ यही है जो मायके वाला एल्बम है मेरा। तो ये एक क्या ही बोलूँ मैं अब, जो भैया इनके साइड से जो कैमरामैन भैया थे वो पता नहीं बहाने ही मारते रहते हैं और देते नहीं हैं एल्बम। तो अभी ज़्यादा कुछ बोला नहीं क्योंकि आ, मेरे जो हस्बैंड हैं उनके भाई के फ्रेंड हैं वो भी, तो हम ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहे हैं उनको एल्बम के लिए। बाकी हमने एक दो बार तो बोला बट नहीं दिया उन्होंने। तो यही है फ़िलहाल मेरे पे शादी का एल्बम। अगर वो दूसरा मेरे पे एल्बम होता तो ज़रूर दिखाते ससुराल साइड का। तो चलो आपको आ, कैसा लगा एल्बम बता देना कमेंट में। और आज के जो ब्लॉग है मेरा यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना जो मेरे चैनल पे नए हैं। तो दोस्तों चलो आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आऊँगी, तो देखते रहिएगा। बाय बाय, गुड नाइट। क्योंकि रूह रो रही है और रुदू रुदू तो रुदू के पापा रुदू को दिला के आ गए हैं चॉकलेट और ये चॉकलेट खाने में लगा हुआ है। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।